तो ये जो न्यूज़ आप देख सकते हैं आनंद बाजार पत्रिका में आया था कल, आज का न्यूज़ नहीं है, कल का न्यूज़ है, पर स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा डाउट में थे क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट चैनल से उनको डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़ दिया जा रहा था। तो प्रॉपर न्यूज़ जान लीजिए, प्रॉपर एक्चुअली बोला क्या जा रहा है और पॉसिबिलिटी क्या है प्रॉपर जान लीजिए आज का ये वीडियो में। বিশ্ববিদ্যালয়ে অফলাইনে পরীক্ষা হোক দাবি জুটার, मतलब jadavpur university का जो टीचर्स एसोसिएशन है उनके तरफ से जस्ट बोला जा रहा है, नॉट एकदम एप्लीकेबल हो गया है। तो बहुत ही ध्यान से सुनिए, यहाँ पे बोला जा रहा है कि ऑफलाइन में एग्जामिनेशन होना चाहिए, जे यू टी ए के तरफ से बोला जा रहा है, मतलब जादवपुर टीचर्स एसोसिएशन के तरफ से बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है? ক্যাম্পাসে বসে অফলাইনে পরীক্ষা দেওয়ার ব্যবস্থা করা হোক, পড়ুয়াদের স্বার্থে এমনটাই চাইছে যাদবপুর বিশ্ববিদ্যালয়ের শিক্ষক সমিতি। জুটার নেতৃত্বে বক্তব্য, অনলাইনে পরীক্ষা দিতে গিয়ে বহু পড়ুয়া এবং শিক্ষক দুপক্ষেরই খুব অসুবিধে হচ্ছে। বিষয়টি ইতিমধ্যে জুটার পক্ষ থেকে উপাচার্য সুরঞ্জন দাসকে জানানো হয়েছে। অতিমারির জেরে ক্যাম্পাস বন্ধ হয়ে যাওয়ার ফলে গত কয়েকটি পরীক্ষা রাজ্যের বিশ্ববিদ্যালয়গুলিতে অনলাইনে নিতে হয়েছে। পড়ুয়ারা বাড়িতে বসেই সেই পরীক্ষা দিয়েছেন। জেইউটি এর সাধারণ সম্পাদক পার্থ প্রতিম রায় মঙ্গলবার জানান, পড়ুয়াদের যেমন অসুবিধে হচ্ছে শিক্ষকদেরও তেমনই অসুবিধে হচ্ছে। পরীক্ষার্থীকে প্রশ্নপত্র পাঠানো, আবার পরীক্ষার পরে তার কাছ থেকে উত্তরপত্র ইমেলে আনানো, প্রতিটি পর্বেই একটা অনিশ্চয়তা কাজ করে। এর সঙ্গে খাতা দেখা, খাতায় নম্বর অনলাইনে তোলা, সব কাজ শিক্ষকদেরই করতে হয়। পার্থপ্রতিমবাবু বলেন, যেহেতু আমাদের বিশ্ববিদ্যালয়ের পড়ুয়াদের এখন কোনো ভেরিফাইড ইমেল আইডি নেই, তাই তারা কোনো আইডিতে প্রশ্নপত্র গ্রহণ করছেন এবং কোন আইডিতে উত্তরপত্র পাঠাচ্ছেন সবটা নজরে রাখা প্রায় অসম্ভব হয়ে পড়ছে। সেই সঙ্গে এই পরীক্ষার যাবতীয় দায়িত্ব শিক্ষকদের ওপর এসে পড়েছে। পরীক্ষা নিয়ামক দপ্তরে কোনো ভূমিকা নেই। পার্থপ্রতিমবাবু জানান, তাদের দাবি ক্যাম্পাসে অফলাইনে পরীক্ষা নেওয়া সম্ভব হলে তাই হোক, সেখানে শিক্ষকরা নজরদারি চালাবেন। मतलब यहाँ पे डिमांड किया किया जा रहा है, पहले डिमांड जान लीजिए, उसके बाद मैं आपका डाउट क्लियर करता हूँ। यहाँ पे एक्चुअली बोला जा रहा है कि कैंपस में ऑफलाइन एग्जाम होने से स्टूडेंट्स को भी बेटर है एंड टीचर्स को भी बेटर है। पर मैं आपको बता दूं, ये जस्ट एक रिक्वेस्ट किया गया है जो वीसी है, मतलब jadavpur university का, उनको बोला जा रहा है नॉट फॉर एवरी यूनिवर्सिटी। तो jadavpur university से जो अलग स्टूडेंट्स है jadavpur university का नहीं है, आपको टेंशन लेने का ज़रूरत पहले तो नहीं है क्योंकि आप लोगों का ऑनलाइन में ही एग्जामिनेशन होगा। अब जो jadavpur university का स्टूडेंट्स है उनके लिए भी टेंशन लेने का उतना ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सिर्फ एक बोला जा रहा है, नॉट एकदम एक्सेप्ट हो गया है। जब तक west Bengal गवर्नमेंट से ना बोला जाता तब तक कोई भी यूनिवर्सिटी ऑफलाइन में एग्जामिनेशन नहीं ले पाएंगे, क्योंकि अभी कॉलेज यूनिवर्सिटी ओपन होगा ही नहीं तो ऑफलाइन में एग्जामिनेशन मार्च में होगा कैसे। और यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि नेटवर्क का प्रॉब्लम है, नेटवर्क का प्रॉब्लम अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स का है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। पर यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि यहाँ पे स्टूडेंट्स कैसे एग्जामिनेशन देंगे, स्टूडेंट्स का और भी प्रॉब्लम है, वेरीफाइड ईमेल आईडी नहीं है सभी स्टूडेंट्स का, तो प्रॉब्लम हो रहा है कि कहाँ से स्टूडेंट्स किस ईमेल आईडी से डाउनलोड कर रहे हैं, किस ईमेल आईडी में भेज रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम हो रहा है। तो कॉलेज इजीली गूगल क्लासरूम का यूज़ कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स का यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ईमेल आईडी एकदम अल्टीमेट ऑप्शन है। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व किया जा सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि मैक्सिमम अभी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास इंटरनेट कनेक्शन उतना अच्छे से नहीं है, तो मुझे लगता है कि ऑफलाइन एग्जाम जो जो यूनिवर्सिटी चाह रहे हैं कि अगर कोई स्टूडेंट्स चाहते हैं कि उनका नेटवर्क प्रॉब्लम है, ऑफलाइन एग्जाम आके कैंपस में देना चाहते हैं, ये ऑप्शन डेफिनेटली ओपन रखना चाहिए। हाँ, जो जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन में दे सकते हैं डेफिनेटली देंगे, जिनका प्रॉब्लम हो रहा है कैंपस में आके ऑफलाइन में भी एग्जामिनेशन दे सकते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके, कोविड प्रोटोकॉल जो है वो सब कुछ मेंटेन करके, हाँ वो ऑप्शन चालू किया जा सकता है, पर कंप्लीट ऑफलाइन में पॉसिबल नहीं है। मैं आपको क्लियरली बता सकता हूं क्योंकि वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट अभी मार्च में भी कॉलेज यूनिवर्सिटी ओपन नहीं करेंगे, और अगर कॉलेज यूनिवर्सिटी ओपन ही ना हो तो कैसे कोई यूनिवर्सिटी अपना जो एग्जाम है वो ऑफलाइन में लेंगे। अभी टीचर्स को लग रहा है, जेयूटी मतलब जो jadavpur university टीचर्स एसोसिएशन है, उनको लग रहा है कि अगर होता तो अच्छा होता, पर पॉसिबिलिटी बहुत ही कम है, मैं आपको ये बोल सकता हूँ। तो जो अदर स्टूडेंट्स है यूनिवर्सिटी को, उनको तो डरने के लिए कोई भी ज़रूरत नहीं है, और जो जादवपुर का है आपको भी अभी भी डरने के लिए ज़रूरत नहीं है कोई भी, क्योंकि अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है। जस्ट आपका वाइस वाइस जो चांसलर है उनको बोला गया है, उनके तरफ से क्या रिस्पॉन्स आता है उसके लिए आप वेट कीजिए। কিছুদিন আগে রাজ্যের বিশ্ববিদ্যালয়গুলির উপাচার্যদের সঙ্গে বৈঠকের পরে শিক্ষামন্ত্রী পার্থ চট্টোপাধ্যায় জানিয়েছিলেন কলেজ বিশ্ববিদ্যালয় ক্যাম্পাস এখনই খুলবে না। जैसा कि मैंने आपको बोला कि अभी नहीं ओपन होगा कॉलेज यूनिवर्सिटी, ये क्लियरली बता दिया गया था मीटिंग के दौरान जो वीसी एंड एजुकेशन मिनिस्टर का हुआ था। চলতি সেমিস্টারের পঠন পাঠন অনলাইনে চলবে, মার্চে অড সেমিস্টারের পরীক্ষাও অনলাইনে নেওয়া হবে। তবে এই অনলাইন পরীক্ষায় পড়ুয়াদের মূল্যায়ন ঠিকমতো হচ্ছে কিনা তা ইতিমধ্যেই উঠছে প্রশ্ন। অনলাইনে পরীক্ষা কারা দিচ্ছেন তা নিয়েও নিশ্চিত হওয়া যাচ্ছে না, मतलब ऑनलाइन एग्जामिनेशन को लेके जो जो प्रॉब्लम है वो सामने लाया जा रहा है। पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन अभी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने क्लियरली बोला था जब वीसी के साथ मीटिंग हुआ था कि ऑड सेमेस्टर ऑनलाइन में होगा, ऑनलाइन में क्लास भी अभी आ, मार्च फरवरी में चलेगा। অনলাইন পরীক্ষায় পড়ুয়াদের মেধার যথাযথ মূল্যায়ন হচ্ছে কিনা তা নিয়েও প্রশ্ন তুলেছেন পশ্চিমবঙ্গ কলেজ বিশ্ববিদ্যালয় শিক্ষক সমিতি webcuta, मतलब डब्ल्यू जो है आपका webcuta जो है वेस्ट बंगाल का टीचर्स एसोसिएशन जो है उनके तरफ से भी बोला जा रहा है कि अभी ऑनलाइन में एग्जामिनेशन का स्टूडेंट्स का मेरिट का कितना अभी आ, मतलब पता चल रहा है उसके लिए भी क्वेश्चन आ रहा है। पर ये अभी जस्ट क्वेश्चन आ रहा है, ऐसा नहीं है कि बोला जा रहा है कि आपका ऑफलाइन में ही एग्जामिनेशन होगा। तो ये समझिए आप, अगर बोला जाता कि आपका ऑफलाइन में एग्जामिनेशन लेने के लिए बोला जा रहा है वो अलग बात है, यहाँ पे बोला जा रहा है ऑनलाइन एग्जामिनेशन से प्रॉपर स्टूडेंट्स का मेरिट कैलकुलेट नहीं हो पा रहा, जो कि एकदम करेक्ट बात है क्योंकि ऑनलाइन में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है। पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन नहीं होगा एक बार भी ऐसा बोला नहीं गया है। यहाँ पे और भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज बोला गया है, उसके साथ साथ मैं आपको एक बार पढ़ देता हूँ। यहाँ पे और भी क्या बोला गया है। এদিন তিনি বলেন, আমরা অনলাইন পরীক্ষাকে আদর্শ ব্যবস্থা বলে মনে করি না।
বাস্তব কিছু সমস্যা রয়েছে, দ্রুত গতির ইন্টারনেট সংযোগ, স্মার্টফোন বা ট্যাবলেট না থাকার কারণে আগের পরীক্ষাগুলি যারা দিতে পারেননি তাদের বিষয়ে সুস্পষ্ট নির্দেশিকা দরকার। इसलिए मैंने बोला कि जो लोग एग्जाम नहीं दे पा रहे ऑनलाइन में, जिनका प्रॉब्लम है, उनके लिए ऑफलाइन इंतजाम रहना चाहिए। जिनका ऑनलाइन में प्रॉब्लम नहीं है उनके लिए नहीं नहीं कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बार बार आप देख सकते हैं एक ही चीज़ बोला जा रहा है कि किसी स्टूडेंट्स को, कोई कोई स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम है इंटरनेट कनेक्शन का। तो यहाँ पे एक्चुअली ये डिमांड किया जा रहा है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन जैसे west Bengal गवर्नमेंट से बोला गया है, होपफुली वो तो होगा ही, उसमें कोई भी चेंज अभी मुझे नहीं लगता कि किया जाएगा west Bengal गवर्नमेंट से एंड कोई भी यूनिवर्सिटी से। पर जिनका पॉसिबल नहीं है ऑनलाइन में, वो अगर कैंपस में आके ऑफलाइन एग्जामिनेशन दे तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। मुझे लगता है कि इस टाइम के अंदर वही डिमांड किया जा रहा है, जो कि मुझे लगता है एकदम सही डिमांड किया जा रहा है, क्योंकि मुझे भी लगता है कि जो जो स्टूडेंट्स का ऑनलाइन में प्रॉब्लम है उनके लिए ऑफलाइन ऑप्शंस रखना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने आपको होपफुली डाउट आपका क्लियर हुआ है कि यहाँ पे ये नहीं बोला जा रहा है एकदम कंप्लीटली सभी जो टीचर्स एसोसिएशन है कि ऑफलाइन में एग्जामिनेशन होना पड़ेगा। हाँ, पर कुछ स्टूडेंट्स का ऑनलाइन में प्रॉब्लम है, उनके लिए कोई सॉल्व किया जाए, उनके लिए उनका प्रॉब्लम सॉल्व किया जाए, ये डेफिनेटली यहाँ पे बोला जा रहा है। और अदर जो प्रॉब्लम है, I hope यहाँ पे जो जो बोला जा रहा है ईमेल आईडी का प्रॉब्लम, ये सब I hope कि यूनिवर्सिटी मैनेज कर लेंगे, तो आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। jadavpur university स्टूडेंट्स को भी डरने की जरूरत नहीं है। अदर स्टूडेंट्स के लिए तो ये बोला भी नहीं गया था, तो अदर स्टूडेंट्स का तो ऑनलाइन में ही होगा। ऑलरेडी यूनिवर्सिटी से अनाउंस कर दिया गया है मैक्सिमम यूनिवर्सिटी से कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन कब कब होगा, तो यही बोला जा रहा है। लास्ट में एक चीज बोला जा रहा है, मैं आपको दिखा देता हूं। calcutta university শিক্ষক সমিতি সিইউটি এর সভাপতি পার্থিব বসু এদিন বলেন, প্রথমে দরকার কোভিড বিধি মেনে ক্যাম্পাস খোলা, পঠন পাঠন শুরু করা, তারপরই পরীক্ষার বিষয়টি আসবে। ক্যাম্পাস খোলার আগে শিক্ষকদের করোনার প্রতিষেধক দেওয়ার ব্যবস্থা করতে বলে দাবি জানিয়েছেন পার্থিব বাবু। मतलब पहले बोला जा रहा है कि पहले जो कोविड प्रोटोकॉल है ये सब फॉलो करके कैंपस ओपन होना चाहिए, जो कि जब भी West Bengal गवर्नमेंट बोलेंगे तभी भी ओपन होगा। उसके बाद पढ़ाई स्टार्ट हो, उसके बाद ही ऑफलाइन में एग्जामिनेशन पॉसिबल है, जो मुझे लगता है डेफिनेटली सही बात है यहाँ पे किया गया है। उसके साथ ये भी बोला जा रहा है कि पहले कोविड वैक्सीन देना चाहिए टीचर्स को, उसके बाद ही जो पढ़ाई है वो चालू करना चाहिए। ये भी एकदम मुझे लगता है कि सही डिमांड किया जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों को ऑफलाइन में एग्जामिनेशन होगा तो आप लोगों को डरने का ज़रूरत नहीं है। मैंने टोटल आपको बोल दिया कि यहाँ पे एक्चुअली बोला क्या जा रहा है, कोई भी डाउट आपके अंदर नहीं रहना चाहिए। आप अभी ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन लीजिए, आपका ऑनलाइन में ही एग्जामिनेशन होगा। पर I hope जिनका ऑनलाइन में प्रॉब्लम है उनके लिए ऑफलाइन ऑप्शंस भी रखना चाहिए और उसके बारे में ही अभी सभी यूनिवर्सिटी सोचेंगे। तो वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा तो कर देना लाइक एंड शेयर, और अगर इस चैनल पर नए हैं चैनल को डेफिनेटली करना सब्सक्राइब। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर सब लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।